दोस्तों, अक्सर लोगों की शिकायत होती है कि petrol pump में पेट्रोल या डीजल की चोरी कर ली जाती है। क्या लगता है आपको? सच है ये? मैं बताऊँ आपको, ये सौ फ़ीसदी सच है। इसमें कोई झूठ नहीं है, चोरी होती है। बढ़ती महँगाई में जहाँ पेट्रोल के दाम आसमान छू रहे हैं, वहीं हो रही है लाखों की चोरी। जी हाँ दोस्तों, आप सब लोग petrol pump पर पेट्रोल या डीजल तो भरवाते ही होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि जब आप पेट्रोल भरवाते हैं तो पेट्रोल की चोरी कैसे हो जाती है? भाई, सारी चीज़ें तो आप चेक करते हैं, ज़ीरो देखते हैं, नोजल देखते हैं, फिर कहाँ से चोरी हो जाती है? चलिए हम सब कुछ बताएँगे आपको। आप पेट्रोल की चोरी से कैसे बच सकते हैं, ये जानेंगे इस वीडियो में। तो बने रहिए वीडियो के आखिरी तक। दोस्तों, अगर गिनती की जाए ना तो हमारे भारत में, यानी कि पूरे देश में साठ हज़ार से भी ज़्यादा petrol pump हैं। वैसे सबके सब petrol pump तो पेट्रोल की चोरी नहीं कर सकते, लेकिन चोरी का आंकड़ा आप जानकर चौंक ज़रूर जाएँगे। आपको जानकर हैरानी होगी, लेकिन इन पेट्रोल पंपों से अप्रोक्सीमेटली साठ हज़ार करोड़ लीटर पेट्रोल चोरी हो जाता है। क्यों? शॉक्ड रह गए ना आप? कितना बड़ा आंकड़ा है ये। जनरली होता क्या है कि पाँच से दस एमएल या बीस एमएल तक के चोरी का तो पता ही नहीं चलता है, क्योंकि गाड़ी की एवरेज भी इससे डिटेक्ट नहीं हो पाती है और ना ही फ्यूल मीटर में आप इस अंतर को महसूस कर पाएँगे। तो दोस्तों, पेट्रोल चोरी के तरीके अब बदल गए हैं। ऐसा नहीं है कि एक लीटर में से आधा लीटर गायब कर लिया। अब नए नए तरीके आ गए हैं जिन्हें पकड़ना आपके बुद्धि पर निर्भर करता है। पेट्रोल चोरी करने वाले आपके अनदेखी और लापरवाहियों का ही तो फ़ायदा उठाते हैं। पेट्रोल ज़्यादातर तभी चोरी होता है जब आपका ध्यान कहीं और होता है और स्टाफ आपके इसी लापरवाही को देखते हुए किसी भी रीडिंग से पेट्रोल भरना शुरू कर देते हैं और आप ज़ीरो भी नहीं देख पाते हैं। आपने हमेशा देखा होगा दोस्तों कि petrol pump पर स्टाफ आपके आसपास होते हैं, उनमें से एक पैसा लेता है तो एक पेट्रोल भरता है। अब पता है, मज़े की बात तो यह है कि पेट्रोल भरने वाला स्टाफ गड़बड़ करने से पहले आपको रीडिंग में ज़ीरो देखने के लिए बोलता है। ज़ीरो पर नज़र पड़ते ही आप रिलैक्स हो जाते हैं और बोलते हैं, वाह भाई, चलो सब कुछ सही है, पेट्रोल डालो। और आप ये सोच लेते हैं कि अब तो पेट्रोल चोरी होगी ही नहीं। इधर कैश लेने वाला स्टाफ आपको किसी और बात में उलझा देता है। बस, और क्या, उसी वक्त दूसरा स्टाफ जो पेट्रोल भर रहा है वो पेट्रोल चोरी कर लेता है। वो पेट्रोल भरना रोककर दूसरी रीडिंग से स्टार्ट कर देता है और आपको मीटर में सब कुछ परफेक्ट दिखता है, जबकि भैया आपका पेट्रोल हो गया चोरी। अब क्या हो गया चोरी? दोस्तों, अब आते हैं पेट्रोल चोरी करने के दूसरे तरीके पर। अब मैं आपको बताता हूँ कि एक हाई फाई चोरी करने का तरीका क्या है। petrol pump की नई मशीनों में पहले से ही सेटिंग कर दी जाती है। इस काम को करने के लिए किसी एक्सपर्ट इंजीनियर को बुलाया जाता है और उसकी मदद से मशीन में सेटिंग करवा दी जाती है। इस सेटिंग के बाद चोर को खुद चोरी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये सेटिंग की गई मशीन पाँच से दस एमएल पेट्रोल ऑटोमेटिकली एक एक लीटर से उड़ा लेती है।
है ना स्मार्ट तरीका? और आप अपनी इन आंखों से भला पांच से दस एमएल का पेट्रोल कैसे पकड़ पाएंगे? ना ना ना, बहुत मुश्किल काम है ये। और ये है चोरी का नया और स्मार्ट तरीका। अगर आप फोर व्हीलर गाड़ी में पेट्रोल भरवाने जाते हैं और वहां सारी सावधानियां बरतते हैं, आप गाड़ी में बैठे बैठे सब कुछ ध्यान देते रहते हैं, लेकिन पेट्रोल भरने वाला स्टाफ आपकी गाड़ी की टंकी में पेट्रोल भरते वक्त हाथ में थामे पाइप को ऑन ऑफ करते रहता है, जबकि उसको इकट्ठा लॉक लगा देना चाहिए, लेकिन वो ऐसा नहीं करता। पाइप ऑफ करते ही पेट्रोल वापस टैंक में चला जाता है और हो गई पेट्रोल की चोरी। तीसरा तरीका, दोस्तों, आम आदमी जनरली 50 से एक हजार रुपए तक का पेट्रोल भरवाता है, है ना? आप भी यही करते होंगे, उसको बोलते होंगे भाई सौ का, दो सौ का, पांच सौ का, हजार का भर दे। लेकिन यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि राउंड ऑफ प्राइस पर पहले से ही पेट्रोल मशीन में पेट्रोल चोरी की सेटिंग कर दी जाती है। जैसे आपने सौ रुपए का पेट्रोल भरवाया तो मशीन में की गई सेटिंग के अकॉर्डिंग मशीन पहले से ही हंड्रेड एम एल पेट्रोल मार लेगा। और ऐसा हर रकम पे होता है, चाहे आप राउंड ऑफ वाली जो भी रकम हो, पांच सौ या हजार जो भी हो, जबकि मशीन पर आपको सब कुछ परफेक्ट दिखेगा, लेकिन आपका पेट्रोल चोरी हो चुका होगा। और दोस्तों, अब तो चोरी का एक नया तरीका आ गया है और वो है चिप। मैं आपको बता दूं कि जहां petrol pump fraud के मामले में महाराष्ट्र 1560 केस के साथ पहले और उत्तर प्रदेश 913 केस के साथ दूसरे नंबर पर है। जी हां दोस्तों, यूपी लखनऊ के petrol pump का चिप कांड तो आपको याद होगा ही। आपको बता दें कि इस चिप नाम की चीज को petrol pump की मशीन में लगाया जाता है। साइज में ये छोटी होने की वजह से दिखाई भी नहीं देती और ये चिप फिट हो जाने के बाद रिमोट कंट्रोल से चलती है। वाह भाई वाह, कितना स्मार्ट तरीका है ना, जिसकी हेल्प से आप इसे स्टार्ट और स्टॉप यानी कि एक्टिवेट और डीएक्टिवेट कर सकते हैं और बड़े ही आसानी से पेट्रोल चोरी कर सकते हैं अपने मस्त एसी वाले केबिन में बैठकर। जब आप पेट्रोल भरवाते हैं तो इस चिप को रिमोट की हेल्प से स्टार्ट कर दिया जाता है और जैसे ही ये चिप स्टार्ट होती है आपके द्वारा भरवाए गए पेट्रोल में कटौती होना शुरू हो जाती है। जैसे आप 500 ml पेट्रोल भरवाते हैं तो सेटिंग की वजह से आपको 500 ml की जगह 470 या 480 ml ही पेट्रोल मिलेगा। यानी कि ऐसे ही दिन भर में थोड़ा थोड़ा बूंद बूंद करके लाखों रुपए की कमाई कर ली जाती है। इस चोरी को मशीन तो सही ही बताएगी और अचानक पेट्रोल चोरी पर किसी टीम या अधिकारी की रेड पड़ती है तो ये लोग तुरंत रिमोट की हेल्प से इस चिप को बंद या डीएक्टिवेट कर देते हैं। मशीन अब पहले जैसी काम करने लगेगी और किसी को पता भी नहीं चलेगा। चौथा तरीका, मान लीजिए आपने 500 या हजार रुपए का पेट्रोल लिया। पेट्रोल भरने वाला किसी रकम पर आकर पेट्रोल भरना बंद कर देगा, जैसे 100 या 150 पर। आप इस बात पर नाराजगी या गुस्सा दिखाएंगे और बोलेंगे, मैंने तो 500 या हजार का बोला था भाई, तुमने क्यों रोक दिया? तो वो बहाना बनाएगा कि उसने ठीक से सुना नहीं था या मेरा ध्यान कहीं और चला गया था, माफ कर दीजिए, मैं फिर से चालू करता हूं। और इसके बाद वो दोबारा पेट्रोल भरने लगता है। आपने कुछ नोटिस किया क्या? वो आपके मांगे गए पेट्रोल को दो हिस्सों में बांट देता है। इससे हुआ ये कि पहले उसने आपको डेढ़ सौ रुपए का पेट्रोल दिया और बचे हुए 850 का रीडिंग उसने डेढ़ सौ से स्टार्ट किया, जिसकी वजह से आपको 850 की जगह 700 का ही पेट्रोल मिलेगा। अब आप अपना लॉस का कैलकुलेशन कीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि क्या आप इस तरह की चोरी के शिकार हुए हैं। तो दोस्तों, ये तो हो गए चोरी करने के तरीके। अब आइए चलिए जानते हैं कि इनसे बचा कैसे जाए। दोस्तों, सबसे पहले आप रीडिंग बॉक्स में जीरो पर नजर जरूर रखें। कोई आपका ध्यान हटाने की कोशिश करे तो इस बात से सावधान रहें कि नहीं, आपको जीरो पर फोकस रहना है। कभी पेट्रोल राउंड फिगर में ना भरवाएं, जैसे कि 300, 400, 100, ऐसा ना करें। इसकी जगह आप 320, 415 या कुछ रैंडम फिगर में अपना पेट्रोल भरवाएं, क्योंकि मशीन से तो सेट करना है, कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। ऐसा नंबर चूज करें जिससे आप ऑटोमेटिक चोरी के शिकार ना हो। और हाँ, कोशिश करें जिन petrol pump पर भरोसा हो वहीं से पेट्रोल भरवाएं। पेट्रोल भरवाते वक्त स्टाफ के हाथ में रखे पेट्रोल पाइप पर ध्यान दें, कहीं वो बार बार उस पाइप को ऑन ऑफ तो नहीं कर रहा है। जहां तक मशीन में सेटिंग की बात है तो आप एवरेज और फ्यूल मीटर से चेक कर सकते हैं। जनरली पता नहीं चल पाता, लेकिन चल जाता है, तो शिकायत जरूर लगाएं पता लगने के बाद। तो दोस्तों, मैंने आपको petrol pump पर होने वाली चोरी और उससे सावधान रहने का तरीका बता दिया है। अब आप फ्यूचर में इन जैसे स्कैम से बच सकते हैं। क्या आप भी ऐसे किसी स्कैम का शिकार हुए हैं? नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। अगर हुए हैं और पता ही नहीं चला और ये वीडियो देखने के बाद पता चला तो भी बताइए। तो दोस्तों, आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपके शेयर करने से मुझे मोटिवेशन मिलता है और ऐसे ही वीडियोस लगातार देखते रहिए। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे आपसे कुछ ऐसी ही जानकारी लेकर। तब तक के लिए अलविदा दोस्तों, आपका दिन मंगलमय हो।